Hello everyone, my name is Manish. इस वीडियो पर बात करने वाला हूं MP board abhyas प्रश्न पत्र कक्षा 12 विषय अर्थशास्त्र सेट B का आंसर इस वीडियो पर बताने वाला हूं। तो स्टूडेंट वीडियो को लाइक, शेयर और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले। इसका पीडीएफ टेलीग्राम पर मिलेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन पर, तो जाकर वहां से पीडीएफ को डाउनलोड करें। कॉफ़ी के मूल्य में वृद्धि होने पर चाय की मांग बढ़ती है, घटती है, स्थिर रहती, शून्य हो जाती। इसका आंसर आएगा बढ़ती है। निम्न में से कौन सी वस्तु पूरक वस्तु है? चाय तथा कॉफ़ी, कोक तथा पेप्सी, चावल तथा गेहूं, कार तथा पेट्रोल। तो इसका आंसर आएगा कार तथा पेट्रोल। एक समाजवादी अर्थव्यवस्था का मूल्य उद्देश्य होता है अधिकतम उत्पादन, आर्थिक स्वतंत्रता, लाभ कमाना, अधिकतम लोक कल्याण। तो इसका आएगा आपका आंसर अधिकतम लोक कल्याण। उपयोगिता की माप की जा सकती मुद्रा के द्वारा, वस्तु विनिमय द्वारा, वस्तु के वजन द्वारा, नैतिकता द्वारा। तो इसका आंसर आएगा मुद्रा के द्वारा। किस अर्थव्यवस्था में कीमत तंत्र के आधार पर निर्णय लिए जाते हैं? समाजवादी, पूंजीवादी, मिश्रित, अ और ब दोनों। तो इसका आंसर आएगा मिश्रित। जब सीमांत उपयोगिता शून्य हो जाती है तो कुल उपयोगिता होती है स्थिर, धनात्मक, ऋणात्मक, शून्य। तो इसका आंसर हो जाएगा शून्य। फिर है रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है। यहाँ पर अल्पकालीन उत्पादन को डैश अनुपात का नियम कहा जाता है, परिवर्तनशील अनुपातों का नियम कहा जाता है। पैमाने के प्रतिफलों का संबंध डैश काल की अवधि है, उत्पादन काल की अवधि से होता है। दीर्घ काल में उत्पादन के सभी साधन डैश किए जा सकते हैं, परिवर्तित किए जा सकते हैं। E S equal to zero, तो पूर्ति की लोच डैश है, शून्य है। औसत लागत वक्र का आकार यू अक्षर जैसे होता है। लागत फलन में लागत डैश उत्पादन की फलन होती है, निर्गत उत्पादन का फलन होता है। तो ये छह प्रश्न जिनका आंसर स्क्रीनशॉट ले। अब बात करते हैं यहाँ पर सत्य और असत्य की। ब्रिटिश अर्थशास्त्री जॉन मेनार्ड कीन्स का जन्म उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ था, ये गलत है। जीएनपी एक राष्ट्रीय अवधारणा है, GNP is a national concept, is a true. निवल निवेश बराबर होता है सकल निवेश माइनस मूल्य ह्रास, ये राइट है।
अति अल्पकाल में पूर्ति पूर्णता बेलोचदार होती है, तो ये है आपका चौथा होगा, सत्य होगा। पूर्ण प्रतियोगिता में फर्म की कीमत निर्धारित होती है, तो यह आएगा आपका गलत। बाजार कीमत उच्चावचन वाली प्रक्रिया है, ये क्या है आपका सही होगा। फिर एनडीपी का होगा आपका नेट डोमेस्टिक प्रोडक्शन, एनएनपी का फुल फॉर्म होगा आपका नेट नेशनल प्रोडक्ट, केंद्रीय बैंक आरबीआई, व्यावसायिक बैंक एसबीआई, टिकाऊ वस्तु आएगा रेफ्रिजरेटर, प्रवाह आएगा, गयात्मक अवधारणा इसका होगा लिरिकल कॉन्सेप्ट, वस्तु विनिमय की कठिनाई दोहरी संयोग का अभाव होगा। उसके बाद है आपका एक वाक्य में उत्तर दीजिए। एमपीसी का फुल फॉर्म बताना है, मार्जिनल प्रोपेंसिटी और टू कंज्यूम होता है। उपभोक्ता फलन क्या होता है? उपभोग फलन एक ऐसा फलन जो आय और उपभोग के बीच संबंध दर्शाता है। औसत बचत की प्रवृत्ति बताना है यहाँ पर। औसत उपयोग उपभोग प्रवृत्ति आय की एक इकाई में से उपभोग के हिस्से को दर्शाती है। औसत बचत प्रवृत्ति आय की एक इकाई से बचत के हिस्से को दर्शाती है। जीएसटी क्या होता है? गुड्स एंड सर्विस टैक्स होता है। अदायगी संतुलन में कौन सी चालू खाता, पूंजी खाता और वित्तीय खाता शामिल होते हैं? व्यापार से इसमें कौन सी मदें शामिल होती है? व्यापार से इसमें निर्यात और आयात के बीच अंतर शामिल होता है। तो इसे स्क्रीनशॉट ले। फिर है आपको उपयोगिता का अर्थ लिखिए अथवा सीमांत उपयोगिता की दो विशेषताएँ लिखिए। उसके बाद है आपका right meaning of utility, budget line किसे कहते हैं, अधिमान वक्र किसे कहते हैं, पूरक वस्तुएँ किसे कहते हैं, गिफिन वस्तुएँ किसे कहते हैं, अल्पकाल किसे कहते हैं, कुल लागत किसे कहते हैं। फिर है आपका पूर्ति की लोच का सूत्र लिखिए, टिकाऊ उपभोक्ता वस्तुएँ किसे कहते हैं, दोहरी गणना किसे कहते हैं। ये सारे प्रश्न आपको बोर्ड एग्जाम के लिए तैयार करना है। व्यावसायिक बैंकों के दो कार्य लिखिए, केंद्रीय बैंक के कार्य बताना है, सरकारी बजट का क्या अर्थ है उसको लिखना है, अर्थव्यवस्था की तीन केंद्रीय समस्याओं को लिखिए, व्यष्टि अर्थशास्त्र और समष्टि अर्थशास्त्र में अंतर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पूर्ण प्रतियोगी बाजार के तीन लक्षण लिखिए, ये क्वेश्चन आपको कर लेना है। फिर है आपका अगला जीएसटी की व्याख्या करना है। यहाँ पर मांग के नियम मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा। मांग का नियम क्या है, रेखा चित्र के द्वारा समझाइए। बाजार संतुलन की व्याख्या रेखा चित्र की सहायता कीजिए। समग्र मांग क्या है उसके बारे में आपको बताना है।
ये सारे प्रश्न आप लोगों के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट रहेगा। व्यापार संतुलन तथा अदायगी संतुलन में अंतर स्पष्ट करना है। Balance of trade, balance of payment, इनके बारे में आपको अंतर लिखना है। Full merit of flexible exchange rate के बारे में बताना है। तो तेईस प्रश्न रहेंगे। तो वीडियो को करें लाइक, शेयर और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब। धन्यवाद।